आनंद मोहन जो इन दिनों अपनी बेटी की शादी को लेकर पैरोल पर पंद्रह दिन के लिए बाहर आए हैं, उनकी मां की मार्मिक अपील सरकार से ये है कि बेटे को जल्द से जल्द रिहा किया जाए। मां का कहना है कि मेरा बेटा निर्दोष है और नीतीश सरकार से वो ये अपील करती हैं कि बेटे को जल्द से जल्द रिहा किया जाए।
हम रिहा चाहै छी आनन्द मोहनके। हम रिहा चाहै छी आनन्द मोहनके।
नीतीश कुमार जो कि सरकार के मुख्यमंत्री हैं, उनसे माँ ये कहती नजर आई कि नीतीश कुमार तो मेरा बड़ा बेटा है और आनंद मोहन मेरा छोटा बेटा है। हम दोनों बेटों को एक साथ एक ही नज़र से देखते हैं और एक साथ देखना चाहते हैं।
हम रिहा चाहै छी आनन्द मोहनके। नीतीशके बड़ बेटा समझलियै रहए सब दिन कहैत रहै हमर बड़ बेटा छी नीतीश आनन्द मोहन छोट बेटा छी हमर। निकालै लए रिहा करै लए आओर की। आ दुनू भाय साथमे रहतै हम आबै छी हम देखबै जे दुनू भाय साथमे छै कि नहि छै। हमरा दुनू भाय नजर पर चाही।
साथ ही सुरभि आनंद जो कि आनंद मोहन की इकलौती बेटी हैं, उनकी शादी के ऊपर उनकी दादी ने कहा कि सुरभि के शादी से हम बहुते खुश छिए, यानी कि दादी सुरभि की शादी से बहुत खुश हैं। आइए आपको सुनाते हैं सुरभि आनंद की दादी और आनंद मोहन की मां ने क्या कुछ कहा है।
बहुत बढ़िआँ बहुत खुश छी हम। हम खूब गीत नाद भजन गाबै छी। हमरा पोता पोती दुनूके शादी छी तऽ हम खुशीमे तऽ हम नहि खुशी रहब तऽ आओर के खुशीमे रहतै से बढ़िकऽ हम तऽ दादी छियै ओकर। तऽ हम खुशहाली मनाबै छी खूब बढ़िआँसँ।
बेटी बाप कते डाल अयाबै बड़ी या हे हथिया चासी।
जोरसँ कह।
कहते हैं माँ का दिल माँ का दिल होता है और माँ का दिल ममता से भरा होता है। ऐसे में आनंद मोहन की रिहाई की मांग तो राजपूत समाज के वो तमाम नेता और वो तमाम समर्थक आनंद मोहन के कर रहे हैं जो लगातार उनके लिए आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन माँ ने भी अब सरकार तक अपनी मांग रखी है कि उनका बेटा निर्दोष है, उन्हें जल्द से जल्द रिहा किया जाए। यहाँ तक कि नीतीश कुमार को अपना बड़ा बेटा बताते हुए आनंद मोहन की मां ने ये बात सबके समक्ष रखी है। लेकिन देखना ये है कि क्या नीतीश कुमार अपने बड़े बेटे की भूमिका निभा पाएंगे, अपने छोटे भाई को रिहा कर पाएंगे। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि न आनंद मोहन की रिहाई को लेकर नीतीश कुमार ने पहले ही एक बड़े मंच को संबोधित करते हुए, राजपूत समाज को संबोधित करते हुए ये कहा था कि हम लगातार कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको विश्वास नहीं है तो लवली आनंद, जो कि आनंद मोहन की धर्मपत्नी हैं, उनसे पूछिए।
तो कुछ पता नहीं है जी, रहो शांत रहो। आपको पता नहीं है, उनकी पत्नी से पूछ लीजिएगा कि हम क्या कोशिश कर रहे हैं। इस सब की, इस सब की, इस सब की चिंता मत करो। और आप लोगों को मालूम नहीं है, राजनीति में वो जो भी करें, और जब उनकी गिरफ्तारी हुई, जॉर्ज साहब के साथ हम सब लोग गए थे जेल में, और आप सब लोगों को मालूम है हम भी गए थे, और यहीं पर है बैठे हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अभी हैं, और हम लोगों की तो शुभकामना रही है ना जी। हम तो ये कभी नहीं चाहते, हम तो इतना बार सबको कह रहे हैं, तो इसलिए सब चिंता मत करिए, हम लगे हुए हैं जी।
जिसके बाद लगातार ये कयास लग रहे थे कि 26 जनवरी को आनंद मोहन हमेशा के लिए रिहा हो जाएंगे। इस बार वो अपनी बिटिया की शादी में रिहाई के साथ शामिल होंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आनंद मोहन की रिहाई नहीं हुई और बिटिया रानी की शादी में भी उन्हें पैरोल पर ही बाहर आना पड़ा। इससे पहले भी वो पैरोल पर ही बाहर आए थे जब बिटिया रानी की सगाई थी। अब ऐसे में लगातार परिवार, समर्थक, माताजी सब लोग चाह रहे हैं कि आनंद मोहन जल्द से जल्द रिहा हो जाए, क्योंकि एक तरफ दादी की पोती विदा होगी तो दूसरी तरफ माँ का बेटा भी जेल में चला जाएगा।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।